तो hey guys welcome back to another new video. तो गाइज कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइज बहुत दिनों से आप लोग कमेंट करते कि भाई हमारे Character का skill को लेकर कोई वीडियो बनाओ। तो गाइज फाइनली मैं आपके लिए Character का skill को लेकर एक बहुत ही मतलब बहुत बढ़िया वीडियो लेकर आया हूँ कि आपको पता चला जाएगा कि Character का skill क्या होता है, skill slot क्या होता है, passive skill, active skill, ये सारे चीज़ के ऊपर आज हम कवर करेंगे। तो गाइज भाई का छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आपको क्या करना है ना, वीडियो को गाइज पूरा देखना है। अगर कहीं पर भी आप कुछ भी छोड़ देते हो तो आपको जो है कंप्लीट नॉलेज नहीं मिल पाएगा। तो गाइज वीडियो को पूरा प्रॉपरली ध्यान से देखना है और, और शुरू से अंत तक आपको ध्यान से समझना है। शायद वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है तो आप उसको मैनेज जरूर कर लेना, भाई का रिक्वेस्ट है। लेकिन आपको पूरा प्रॉपरली देखना है, कहीं पर भी स्किप नहीं करना है। अगर स्किप कर लोगे, कहीं पर भी कुछ कुछ भी छोड़ देते हो तो आपको जो है यहाँ पर कंप्लीट नॉलेज नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर मैं आपको Character skill के बारे में बताऊंगा, जो लोग जानते हैं उनको भी बताता हूँ कि वीडियो जरूर देखें, ठीक है। यहाँ पर मैं passive skill और Active skill क्या होता है उसके लिए भी बात करने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो को ध्यान से देखना है। तो गाइस चलिए ज़्यादा लेट ना करके जल्दी से हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स पहले हम बात करते हैं हमारा जो Character skill क्या होता है। तो गाइज आपको मैं बता दूं, हर Character का, हमारे पास जितने भी Character है उस सब Character का skill ability उसका पावर अलग अलग है, ठीक है। तो गाइज अगर मैं एक एक Character का ability के बारे में बात करूँ, उसका समझाऊँ, तो गाइज वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो Character skill आप जान लीजिए कि जैसे कि हमारा आलोक का Character का पावर होता है, उसका skill होता है, उसका ability होता है कि वो आपको एचपी प्रोवाइड करता है। उसी हिसाब से आपको जोटा Character भी हर किल के बाद जो है एचपी प्रोवाइड करता है, ठीक है। हम जो न्यू Character आया है लुकोटा, वो भी आपको जो है किल के हर किल के बाद आपको एचपी प्रोवाइड करता है। उसके बाद आपको मैक्सिमम आपको 235 तक एचपी प्रोवाइड करता है। तो उसी हिसाब से हर Character का ability कुछ ना कुछ अलग होता है, ठीक है। तो आपको कौन सी Character लेकर खेलना है ये आपकी मर्जी का, मतलब आपको कौन सी Character का skill अच्छा लगता है तो उसी हिसाब से आपको उसी Character को लेकर खेलना है। तो गाइज आपको अगर कुछ कोई Character का skill या ability के बारे में पता नहीं है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसी Character के ऊपर जो उसका ability के ऊपर एक वीडियो वीडियो बना दूंगा। लेकिन अभी के लिए हर Character का skill ability बताना संभव नहीं है। तो आपकी मर्जी के हिसाब से आपको जो Character अच्छा लगता है, जो Character का ability अच्छा लगता है, तो उसी हिसाब से आपको उसी Character को लेकर खेलना है। तो ये हमारा था Character का skill. तो आगे चलते हैं। तो गाइज अभी हम बात करते हैं हमारा skill slot के ऊपर। तो गाइज आप सबको तो पता है, जैसे किसी Character को आप ओपन करेंगे तो वहाँ पर नीचे लिखा आएगा skill slot, वहाँ पर तीन बॉक्स होगा, वन टू थ्री। तो वहाँ पर आपको क्या करना है, ठीक है। अभी आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि हमको जो है ability मिल गया एक Character का, मतलब आप आलोक ले लिए तो आलोक का ability आपको मिल गया, लेकिन यहाँ पर और तीन जो skill slot है वो आपको यहाँ पर क्यों दिया जा रहा है। तो गाइस अगर देखिए आप गेम के अंदर जा रहे हो तो आपको जो है एक आलोक तो एचपी प्रोवाइड करता है, लेकिन उसके साथ अगर आपको और तीन Character का ability आपको मिल जाए तो गाइस कैसा रहेगा। तो वहाँ पर ये तीन बॉक्स इसलिए दिया गया है कि आप जो Character लेकर जा रहे हो उसका skill के साथ और तीन skill आपको उसी के साथ मिल जाए। तो यहाँ पर तीन skill slot मिल रहा है। तो वहाँ पर क्या करना है, आपको तीन skill slot को ओपन करना है। ओपन करके वहाँ पर आपको तीन Character को skill को लगाना है, ठीक है।
तो मैं आपको पहला skill slot ओपन करके दिखा देता हूँ। तो गाइस जैसे ही आपने पहला skill slot ओपन करेंगे तो वहाँ पर आपको पहला skill slot को ओपन करने के लिए 2000 कॉइन देना पड़ेगा, नहीं तो आप 50 डायमंड देके भी इसको ओपन कर सकते हैं। अगर आपको सेकंड skill slot को ओपन करना है तो वहाँ पर आपको 5000 कॉइन मांगेगा या फिर आपको 75 डायमंड देके भी इसको ओपन कर सकते हैं। अगर आप थर्ड skill slot को ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको दस हज़ार कॉइन देना पड़ेगा, नहीं तो 125 डायमंड देके भी इसको ओपन कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स आपने तो तीन slot खरीद ली, लेकिन उसके बाद जो है तीन slot खरीदने के बाद वहाँ पर तीन slot में आपको एक एक करके जो है उसका मतलब और जो तीन Character का ability को यहाँ पर लगाना है, ठीक है। उसी slot के ऊपर ओपन करके आपको जो है जो Character का skill चाहिए तो वहाँ पर आपको लगाना है। जो Character वहाँ पर लगा रहे हो, जो Character skill वहाँ पर लगा रहे हो, तो वो Character भी आपको मैक्सिमम करना है, ताकि जो उसका अपडेट है वो भी आपको यहाँ पर मैक्सिमम प्रोवाइड किया जाए, ठीक है। तो वहाँ पर भी आपको उसी Character का लेवल को भी बढ़ाना है, लेवल को बढ़ाएंगे तो यहाँ पर आपका उसका अपडेट भी वहाँ पर ज़्यादा मिलेगा। तो आपको क्या करना है ना, तीन जो skill slot रहता है उसको आपको खरीदना है, फिर एक एक skill slot को ओपन करके वहाँ पर आपको जो है जिस Character का skill भी लगाना है, ठीक है। मतलब आलोक के साथ अगर आपको तीन Character को और क्या चाहिए, ठीक है, वहाँ पर आपको लगा देना है। तो गाइस जैसे ही आप उस skill slot के ऊपर ओपन करेंगे तो वहाँ पर दो दो ऑप्शन आ रहा है, एक है पैसिव और दूसरा है Active. तो अभी आपके मन में डाउट हो रहा है कि skill slot तो मैं ओपन कर लिया, लेकिन वहाँ पर मैं पैसिव को लगाऊँ या फिर Active को लगाऊँ। तो आपको passive Active बारे में थर्ड पॉइंट में बताने वाला हूँ। तो आपको वीडियो को ध्यान से देखना है, समझना है कि passive skill क्या होता है और Active skill क्या होता है, तब जाके है आप जो सही skill यहाँ पर लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स थर्ड पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो गाइज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और उसके पास में जो बेल आइकन उसे ऑल पे सेट कर लो, क्योंकि हम इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं हमारा थर्ड पॉइंट के ऊपर, जो होता है हमारा passive skill and active skill. तो गाइज आप किसी भी Character को ओपन करिए तो वहाँ पर नीचे आपको जो Character का skill slot वहाँ पर नजर आएगा। तो आप किसी भी skill slot को खरीद लेना, उसके बाद वहाँ पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर ऊपर नजर आएगा कि active skill and passive skill, ठीक है, आपको नजर आएगा। तो passive skill क्या होता है, Active skill क्या होता है, मैं अभी आपको एक एक करके समझाने वाला हूँ। पहले आप जान लो कि हमारा free fire के अंदर skill को टू टाइप से डिवाइड किया गया है, एक है Active skill, दूसरा है passive skill. तो अभी मैं बात कर लूँ कि Active skill क्या होता है और passive skill क्या होता है, उसका रूल भी क्या होता है। तो गाइस देखिए, मान लो आप हमारे पास बहुत सारे Character है, तो उसी Character में से हमारा पाँच है Active skill, ठीक है, पाँच है Active skill और जितने भी बाकी रह गए वो है हमारा passive skill. तो Active skill में कौन कौन जाता है मैं अभी आपको एक एक समझा देता हूँ। जो हमारा हो गया डीजे आलोक, वो है एक Active skill, दूसरा है राफेल, वो है Active skill, तीसरा है वंकंग जो हमारा वो गिली बूस्ट प्रोवाइड करता है, वो है हमारा Active skill, और चौथा है हमारा स्टेफी, वो है एक Active skill, और पांचवा है हमारा ए वन टू फोर। तो ये जो पांच Character है वो है एक एक जो है Active skill. तो और जो बाकी रह गए सारे Character वो है PASSIVE SKILL। तो अभी मैं आपको PASSIVE SKILL के बारे में क्या होता है और Active SKILL क्या होता है मैं बता देता हूँ। तो गाइस देखिए, जो Character हमको जो है कुछ समय के लिए एक जो उसका ability प्रोवाइड करता है, उसके बाद कूल डाउन हो जाता है, फिर कुछ समय बाद हमको जो है उसका skill, उसका ability, उसका पावर प्रोवाइड करता है, फिर जो है वो बंद हो जाता है, कूल डाउन हो जाता है, फिर हमको कुछ समय बाद देता है, ठीक है। वो होता है Active SKILL। और PASSIVE SKILL की बात करें, जो Character हमको हमारे साथ मतलब गेम में शुरू से अंत तक रहता है, ठीक है। जैसे हम ले लिए केली को, तो केली का जो पावर है वो गेम का शुरू से लेकर आखिर तक वो रहता है, ठीक है। और जोटा, अगर मान लो हम जोटा Character लेकर गए हैं तो जोटा का ability हमको गेम के स्टार्ट से गेम के एंड तक हर समय हमारे साथ रहेगा। लेकिन जो होता है आलोक हो या फिर ये जो पांच जो Active SKILL हो वो कुछ समय के लिए Active हो जाता है, फिर बंद हो जाता है, फिर Active होता है, फिर मतलब उसका जो पावर है जब चार्ज हो जाता है फिर वो Active हो जाता है, ठीक है। वो होता है Active SKILL और जो सारे रह गया वो होता है PASSIVE SKILL।
उम्मीद है कि PASSIVE SKILL क्या होता है और Active SKILL क्या होता है आप समझ गए होंगे।
तो फ्रेंड्स, ये जो PASSIVE SKILL और ये Active SKILL का रूल क्या होता है मैं अभी आपको समझा देता हूँ। रूल ये होता है कि अगर आप किसी Character में Active SKILL लगा रहे हो तो वहाँ पर आपको एक ही Active SKILL लगाना है और तीन आपको वहाँ पर PASSIVE SKILL लगाना है, ठीक है। कि आपको वहाँ पर तीन skill slot दिया जा रहा है तो स्किल तीन skill slot वहाँ पर दिया जा रहा है, उसके बाद उसका जो खुद का skill है, ठीक है, कुल मिलाकर आपको यहाँ पर चार जो है उसका ability मिल रहा है। तो चार ability में से आपको जो है एक जो है Active SKILL लगाना है और तीन जो है PASSIVE SKILL लगाना है। मान लो मैं आलोक लेकर जा रहा हूँ तो आलोक है एक Active SKILL, तो आलोक के साथ मैं तीन PASSIVE SKILL लगा सकता हूँ, ना ही उसके साथ कोई Active SKILL लगा पाऊंगा, ठीक है। मान लो मैं वोल्फ्रा Character लेकर जा रहा हूँ तो वोल्फ्रा Character में आप देखेंगे तो वोल्फ्रा एक तो उसी में मैं किसी भी जो है Active SKILL को लगा सकता हूँ।
PASSIVE Character है,
उसमें मैं आलोक लगा सकता हूँ, राफेल लगा सकता हूँ, उंकंग लगा सकता हूँ, स्टेफी लगा सकता हूँ, ए वन टू फोर लगा सकता हूँ। अगर वो Character मेरे पास है तो मैं वहाँ पर skill slot में उसका ability को लगा सकता हूँ, लेकिन एक ही लगा सकता हूँ, इस पांचों में से एक लगा सकता हूँ। और जो बाकी दो skill slot रह गया उसमें मैं क्या करूँगा, अलग जो दो PASSIVE SKILL है वो वहाँ पर लगा पाऊंगा, ठीक है। और जो सेकंड, अगर मैं पहला skill slot में Active SKILL को लगा लिया और दूसरे skill slot में Active SKILL को लगा लेके जाऊंगा तो वहाँ पर वो लॉक नजर आएगा, ठीक है। आप अपने Character में जाके चेक कर सकते हो कि वहाँ पर Active SKILL लॉक आ रहा है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, हमारा जो पांच Active SKILL रहता है उसी को अगर आप ओपन करके देखेंगे तो वहाँ पर Active SKILL जो है वो वहाँ पर लॉक नजर आएगा, क्योंकि वो ही जो Character है वो एक Active SKILL है। तो वहाँ पर आप कोई भी Active SKILL नहीं लगा पाओगे क्योंकि वो एक Active SKILL है। वहाँ पर आपको जो है तीन slot पर PASSIVE SKILL को लगाना है। तो आप अपने Character को जाके चेक कर सकते हो कि कौन सा Character का PASSIVE SKILL है और कौन सा Character जो है Active SKILL है। तो मैं आपको बता दिया पहले कि पांच Character हमारा है Active SKILL और जो जितने सारे रह गया वो है PASSIVE SKILL। अगर आप किसी Character में skill लगाना चाहते हो तो वहाँ पर आपको एक Active SKILL लगाना है और तीन PASSIVE SKILL लगाना है, ठीक है। वहाँ पर आप दो Active SKILL नहीं लगा पाओगे, ठीक है। अगर मान लो कोई भी Active Character को लेकर जा रहे हो तो वहाँ पर आपको तीन PASSIVE SKILL लगा पाओगे उसकी skill slot पर, क्योंकि वो जो Character है वो एक Active SKILL है, तो वहाँ पर आप कोई भी Active SKILL नहीं लगा पाओगे। तो गाइज, इस वीडियो में मैं आपको Active SKILL और PASSIVE SKILL के बारे में समझाने के लिए पूरा कोशिश किया, ठीक है। I hope कि आप सब समझ गए होंगे। अगर आपके मन में और कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं।
अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और भाई को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को आप फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना, ताकि उनको भी पता चले इस skill का अपडेट के बारे में और passive skill active skill के बारे में। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।